Welcome है फ्रेंड्स हमारे YouTube channel RK nursing academy में। फ्रेंड्स बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो कि आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स बिल्कुल वीडियो को स्किप ना करें और पूरा वीडियो फ्रेंड्स लास्ट तक देखें। फ्रेंड्स आज के इस क्लास में हम पहले की पॉइंट कुछ क्वेश्चन देखेंगे, उसके बाद ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन हल करेंगे। फ्रेंड्स जितने भी की पॉइंट और क्वेश्चन है सभी मिडवाइफरी एंड गायनिकोलॉजी से संबंधित हैं, मिडवाइफरी एंड गायनिकोलॉजी से संबंधित हैं। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर है, भारत में सन उन्नीस सौ इक्यानवे में पहली बार medical termination of pregnancy act पारित हुआ। भारत में सन उन्नीस सौ इक्यानवे में पहली बार medical termination of pregnancy act पारित हुआ, अर्थात एमटीपी एक्ट पारित हुआ। उन्नीस सौ इकहत्तर के तहत विशेष परिस्थितियों में गर्भपात की अनुमति प्रदान कर दी गई थी। उन्नीस सौ इकहत्तर में विशेष परिस्थितियों के तहत गर्भपात की अनुमति प्रदान कर दी गई। चलिए अगला पॉइंट देखते हैं कि मानव दूध में दो प्रकार के प्रोटीन पाई जाती है। मानव के दूध में दो प्रकार की प्रोटीन पाई जाती है। अब यहाँ पे देख लें कौन सी प्रोटीन है दो प्रकार की, तो वे प्रोटीन्स होती है फ्रेंड्स, ये साठ परसेंट पाई जाती है और जो केसीन है ये फोर्टी परसेंट पाई जाती है, चालीस परसेंट पाई जाती है। चलिए अगला पॉइंट देखते हैं। खोपड़ी में सूचर के बीच में पाए जाने वाले कोमल स्थल, खोपड़ी में सूचर के बीच में पाए जाने वाले कोमल स्थल अर्थात फॉन्टानेल कहलाते हैं। जो कोमल स्थल है उन्हें फॉन्टानेल कहा जाता है। ये चार प्रकार के होते हैं, कौन कौन से हैं फ्रेंड्स देख लें। Frontal anterior fontanelle, frontal anterior fontanelle, occipital या फिर पोस्टेरियर फॉन्टानेल, स्पेनॉइड फॉन्टानेल एवं मैस्टॉइड फॉन्टानेल। फ्रेंड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, अच्छे से इसे रीड करें और बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं फ्रेंड्स इनसे क्वेश्चन। की पॉइंट अच्छे से रीड कर लें फ्रेंड्स, इन्हीं से क्वेश्चन बनते हैं। चार नंबर देखें फ्रेंड्स, निषेचित अंडे के आरोपण के बाद, निषेचित अंडे के आरोपण के बाद प्लेसेंटा द्वारा स्रावित ह्यूमन कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन, जिसे फ्रेंड्स एचसीजी हार्मोन्स कहा जाता है। निषेचित अंडे के आरोपण के बाद या फिर पश्चात प्लेसेंटा द्वारा स्रावित हार्मोन्स जो आपका ह्यूमन कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन है, जिसे एचसीजी हार्मोन्स कहा जाता है फ्रेंड्स, ये गर्भावस्था की प्रथम तिमाही में नौसिया व वोमिटिंग के लिए फ्रेंड्स क्या होता है, रिस्पॉन्सिबल होता है। ये नौसिया और आपके जो वोमिटिंग होती है उसके लिए उत्तरदायी है। चलिए फ्रेंड्स अगला पॉइंट देखते हैं।
Haemoglobin one, haemoglobin A one C, ठीक है, ये ये फ्रेंड्स टेस्ट है, ठीक है, हीमोग्लोबिन ए वन सी या फिर ग्लाइकेटेड हीमोग्लोबिन एक डायग्नोस्टिक टेस्ट है। हीमोग्लोबिन ए वन सी या फिर जो आपका H B haemo H B A one C या फिर ग्लाइ ग्लाइकेटेड हीमोग्लोबिन एक डायग्नोस्टिक टेस्ट है जो पिछले दो से तीन माह के हीमोग्लोबिन से अटैच्ड ग्लूकोज, जो कि पिछले दो से तीन माह के हीमोग्लोबिन से अटैच्ड ग्लूकोज अर्थात ग्लाइसेटेड हीमोग्लोबिन का लेवल बताता है। इसका प्रयोग डायबिटीज़ के निदान के लिए किया जाता है। चलिए फ्रेंड्स हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे छः नंबर है, पॉइंट है, सर्विक्स का उत्तरोत्तर छोटा व पतला होना इफेसमेंट कहलाता है। सर्विक्स जो आपकी सर्विक्स है उसका उत्तरोत्तर छोटा व पतला होना इफेसमेंट एवं फैलाव अर्थात सर्वाइकल डायलेशन वास्तविकता के प्रसव की अभिव्यक्तियाँ हैं। सर्विक्स का उत्तरोत्तर छोटा व पतला होना इफेसमेंट एवं फैलाना या फैलना सर्वाइकल डायलेशन अर्थात वास्तविकता की वास्तविकता प्रसव की अभिव्यक्तियाँ हैं। अगला पॉइंट है फ्रेंड्स ये जेस्टेशनल डायबिटीज। जेस्टेशनल डायबिटीज में देर से एवं बड़े आकार के शिशु लार्ज फॉर डेट की संभावना बढ़ती है। जेस्टेशनल डायबिटीज में देर से एवं बड़े आकार के शिशु की संभावना बढ़ती है। चलिए अगला देखते हैं फ्रेंड्स, बीस सप्ताह की गर्भावस्था के पश्चात, बीस सप्ताह की गर्भावस्था के पश्चात एवं सैंतीस सप्ताह की गर्भावस्था से पहले पूर्व प्रसव प्री टर्म लेबर कहलाता है। देखिए फ्रेंड्स इन्हीं से क्वेश्चन बनते हैं, कोई क्वेश्चन इधर उधर से बाहर से नहीं आता, ठीक है। तो की पॉइंट को आप बहुत ही अच्छे से ध्यान से पढ़ें कि 20 सप्ताह की गर्भावस्था के बाद और सैंतीस सप्ताह की गर्भावस्था के पहले प्रसव जो होता है फ्रेंड्स उसे प्री टर्म लेबर कहा जाएगा। चलिए फ्रेंड्स हम अगला क्वेश्चन देखते हैं आपके नौ नंबर, लोकिया रूब्रा। लोकिया रूब्रा प्रसव के बाद या प्रसव के पश्चात पहले तीन से पाँच दिनों तक होने वाला पहला डिस्चार्ज होता है। लोकिया रूब्रा प्रसव के पश्चात पहले तीन से पाँच दिनों तक होने वाला यह पहला डिस्चार्ज होता है जिसे क्रुएंटिया भी कहा जाता है। फ्रेंड्स देखिए जो आपका लोकिया रूब्रा है ये तीन से पाँच दिनों तक होने वाला पहला डिस्चार्ज होता है और इस डिस्चार्ज को फ्रेंड जो लोकिया रूब्रा है इसी को क्रुएंटिया भी कहा जाता है। क्रुएंटिया C R U N T A, ठीक है, इसे क्रुएंटिया भी कहा जाता है।
या मांस की गंधयुक्त एवं रक्त डेसिडुआ वर्निक्स कैसियोसा लानुगो एवं श्रेड ऑफ फेटल मेम्ब्रेन का बना होता है फ्रेंड्स। चलिए अगला देखते हैं friends, haemolysis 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 elevated liver enzymes, haemolysis elevated liver enzymes low platelet count, ये फ्रेंड्स इसका पूरा नाम है, ठीक है, H E L L P, ठीक है, जो आपका H E L L P, ठीक है, ये जो आपका दिया हुआ है फ्रेंड्स हेल्प, ठीक है, इसका ये पूरा नाम लिखा हुआ है haemolysis elevated liver enzymes low platelet count, ठीक है, तो यहाँ पे सिंड्रोम, ठीक है, योनि से रक्त स्राव से संबंध नहीं है, इसका किससे संबंध नहीं है, तो haemolysis elevated liver enzyme low platelet count syndrome योनि से योनि से रक्त स्राव से संबंधित नहीं है। अगला देखते हैं फ्रेंड्स कि निषेचित अंडे के आरोपण का सबसे सामान्य स्थल, निषेचित अंडे के आरोपण का सबसे सामान्य स्थल यूट्राइन बॉडी, यूट्राइन बॉडी अर्थात कॉर्पस यूट्री की सुपीरियर एवं पोस्टेरियर वाल है। निषेचित अंडे के आरोपण का सबसे सामान्य स्थल यूट्राइन बॉडी की सुपीरियर एवं पोस्टेरियर वाल है। चलिए अगला पॉइंट देखते हैं फ्रेंड्स, गर्भवती महिला द्वारा पहली बार महसूस किए जाने वाले गर्भस्थ शिशु के मूवमेंट अर्थात क्विकनिंग कहलाता है। गर्भवती महिला के द्वारा पहली बार महसूस किए जाने वाली जो गर्भस्थ शिशु होता है, गर्भस्थ शिशु होता है फ्रेंड्स, उस मूवमेंट को क्विकनिंग कहा जाता है। ये सामान्य रूप से 18 से 20 सप्ताह की गर्भावस्था पर महसूस किया जाता है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स ये पॉइंट बहुत ही अच्छा है कि ये जो क्विकनिंग है ये फ्रेंड्स 18 से 20 सप्ताह की गर्भावस्था पर महसूस किया जाता है। चलिए हम अगला देखते हैं, तेरह number, oral contraceptive pills. Oral contraceptive pills यूँ तो माह में कभी भी शुरू की जा सकती है, ये महीने में कभी भी शुरू की जा सकती है ओरल कंट्रासेप्टिव पिल्स, लेकिन माहवारी के पहले पाँच दिनों के दौरान, मेंस्ट्रुअल साइकिल के पहले पाँच दिनों के दौरान शुरू करने पर यह तुरंत प्रभावी होती है। चलिए चौदह नंबर देखते हैं कि fetal heart sound, fetal heart sound F H S, ठीक है, फेटल हार्ट साउंड का सुनाई देना गर्भावस्था का संभावित ना होकर एक निश्चित चिन्ह है। ये क्या है? संभावित ना होकर एक निश्चित चिन्ह होता है ये आपका एफ एच एस, ठीक है, फेटल हार्ट साउंड का सुनाई देना गर्भावस्था का संभावित ना होकर ये एक निश्चित चिन्ह होता है फ्रेंड, साइन है।
चलिए अगला देखते हैं कि एपिसियोटॉमी शिशु जन्म की प्रक्रिया के दौरान वजाइनल आउटलेट को चौड़ा कर प्रसव को सुगम बनाने एवं पेरिनियम एवं पेरिनियम को टीयर से बचाने के लिए पेरिनियम पर लगाया गया चीरा है, जिसे पेरिनियोटोमी भी कहा जाता है। फ्रेंड्स, ये एपिसियोटोमी शिशु की जन्म की प्रक्रिया के दौरान वजाइनल आउटलेट को चौड़ा करने के लिए, ठीक है, चौड़ा करके प्रसव को सुगम बनाने के लिए ताकि डिलीवरी आसानी से हो सके, जो शिशु है वो आसानी से बाहर आ सके एवं पेरिनियम को टीयर से बचाने के लिए पेरिनियम पर लगाया गया जो चीरा लगाया जाता है फ्रेंड्स, जिसे पेरिनियोटोमी भी कहा जाता है। चलिए अगला देखते हैं सोलह नंबर, सर्विक्स का फैलाव एवं इफेसमेंट ट्रू लेबर पेन का लक्षण है फ्रेंड्स। सर्विक्स का फैलाव एवं इफेसमेंट ट्रू लेबर पेन का लक्षण है। सत्रह नंबर देखते हैं फ्रेंड्स कि फेटल सर्कुलेशन, फेटल सर्कुलेशन में मुख्यतः दो धमनियां अम्बिलिकल आर्टरीज एवं एक सिरा अम्बिलिकल वेन होती है। फेटल सर्कुलेशन में दो धमनियां अम्बिलिकल आर्टरीज एवं एक सिरा अम्बिलिकल वेन्स होती है। अम्बिलिकल आर्टरीज अनऑक्सीकृत रक्त को शिशु से दूर ले जाती है, जबकि अम्बिलिकल वेन अनाक्सिक ऑक्सीकृत रक्त को शिशु को शिशु को लेकर आती है, ठीक है, शिशु को पास लेकर आती है। जब जो आपका फ्रेंड्स ये अम्बिलिकल आर्टरीज है, ये अनाक्सीकृत जो रक्त होता है उसे फ्रेंड्स शिशु से दूर ले जाती है, ठीक है, जबकि जो अम्बिलिकल वेन्स है ये क्या करती है कि ऑक्सीकृत जो रक्त होता है उसे शिशु उसे शिशु को मतलब अंदर, ठीक है, शिशु के वेन्स में पूरी बॉडी में फ्रेंड्स सर्कुलेट होते करती है। देखिए फ्रेंड्स, ये जो आपकी अम्बिलिकल आर्टरीज है ये अनाक्सीकृत जो रक्त होता है उसको शिशु दूर ले जा ले जाने का काम करती है, और जबकि जो अम्बिलिकल अम्बिलिकल वेन्स होती है ऑक्सीकृत रक्त को शिशु के पास ले जाने का काम करती है। चलिए हम अगला देखते हैं फ्रेंड्स, अठारह number, non stress test. Non stress test या फिर cardio octography, cardiotocography friends, non stress test या फिर कार्डियो ओटोकोग्राफी होती है फ्रेंड्स। कार्डियोटोकोग्राफी गर्भस्थ शिशु के स्वास्थ्य स्तर के आकलन का एक सरल नॉन इन्वेसिव टेस्ट है फ्रेंड्स। ये आपका जो नॉन स्ट्रेस टेस्ट या फिर कार्डियोटोकोग्राफी गर्भस्थ शिशु के स्वास्थ्य स्तर के आकलन का एक सरल नॉन इन्वेसिव टेस्ट है। यह टेस्ट शिशु के मूवमेंट, हार्ट बीट एवं कॉन्ट्रैक्शन को रिकॉर्ड करता है। इसमें 20 मिनट का समय लगता है, लगभग 20 मिनट का समय लगता है। इस प्रवधि में इस प्रवधि में फेटल हार्ट जो रेट होता है एफ एच आर का दो या फिर अधिक बढ़ जाना सामान्य माना जाता है।
चलिए अगला देखते हैं, age of viability. Age of viability अर्थात अट्ठाईस अट्ठाईस वीक्स से लेकर जन्म के पश्चात सात दिवस तक होने वाली शिशु मृत्यु पेरिनाटल डेथ में सम्मिलित की जाती है। अगला है फ्रेंड्स बीस नंबर, बाइसॉप स्कोर या फिर सर्विक्स स्कोर एक प्री लेबर स्कोरिंग सिस्टम है। बाइसॉप स्कोर या स्कोर बाइसॉप स्कोर या फिर सर्विक्स स्कोर एक प्री लेबर स्कोरिंग सिस्टम है जो यह अनुमान लगाने में सहायक होता है कि प्रसव के प्रेरण की आवश्यकता है या फिर नहीं। अगला देखते हैं इक्कीस नंबर, अडानिस स्टडी के अनुसार अदानिस अदानिस स्टडी के अनुसार हार्मोन्स युक्त कंट्रासेप्टिव या फिर ओरल पिल्स एंड आईयूसीडी स्तर सॉरी स्तन कैंसर के जोखिम को बढ़ा देते हैं। एक दानिश स्टडी के अनुसार हार्मोन्स युक्त कंट्रासेप्टिव स्तन कैंसर के जोखिम को बढ़ा देते हैं। चलिए अगला देखते हैं फ्रेंड्स कि एमनियोटिक फ्लूइड, एमनियोटिक फ्लूइड सामान्यतः साफ अर्थात क्लियर या फिर टेंटेड येलो रंग का होता है, टिंटेड येलो रंग का होता है। सुनहरी रंग का एमनियोटिक फ्लूइड आर एच इनकैपेबिलिटी को इंगित करता है। अगला देखते हैं फ्रेंड तेईस number, Kegel exercise pelvic floor muscles. Kegel exercise pelvic floor muscles जैसे कि यूरिनरी एंड रेक्टल मसल्स को मजबूत बनाती है। जो आपकी कीगल एक्सरसाइज है फ्रेंड्स और ये पेल्विक फ्लोर मसल्स है, ये यूरिनरी एंड रेक्टल जो मसल्स होती है उनको फ्रेंड्स मजबूत बनाने का काम करती है, जो कि गर्भाशय, मूत्राशय, मलाशय व छोटी आंत आदि को सहारा प्रदान करती है। चलिए चौबीस नंबर देखते हैं कि सर्जिकल मेनोपाज। सर्जिकल मेनोपाज में बाइलेटरल बाइल बाइलेटरल कोफरेक्टोमी प्रयुक्त होती है, जिसमें दोनों ओवरीज को सर्जरी द्वारा निकाल दिया जाता है। सर्जिकल मेनोपाज में बाइलेटरल कोफोरेक्टोमी प्रयुक्त होती है, जिसमें दोनों ओवरीज को सर्जरी के द्वारा फ्रेंड्स से निकाल दिया जाता है। चलिए अगला देखते हैं यहाँ पे episiotomy vaginal outlet. Episiotomy vaginal outlet को बढ़ाकर प्रसव को सुगम बनाने एवं पेरिनियल टीयर से बचाव के लिए प्रयुक्त होने वाली एक सर्जिकल प्रक्रिया है। पीपीएच को रोकने में इसका प्रयोग नहीं किया जाता है। चलिए यहाँ पे 26 नंबर देखते हैं कि हेमोग्राम या फिर कंप्लीट ब्लड काउंट सीबीसी।
एक ब्लड सैंपल पर किए गए टेस्टों का एक समूह है जिससे ethylene diamine tetraacetic acid, ethylene diamine tetraacetic acid, ये फ्रेंड्स इसका पूरा नाम है, वायल का प्रयोग किया जाता है। EDTA रक्त को जमने से रोकता है। जो आपका friends ethylene diamine tetraacetic acid, ये फ्रेंड्स क्या होता है, रक्त को जमने से रोकता है। सत्ताईस नंबर देखते हैं कि फल व सब्जियों में फाइबर अधिक मात्रा में होते हैं। फ्रेंड्स फल और जो सब्जियां होती हैं उनमें फाइबर अधिक मात्रा में होते हैं। यह स्टूल के वॉल्यूम को बढ़ाकर एवं पेरिस्ट पेरिस्टल्टिक पेरिस्टल्टिक मूवमेंट को प्रेरित कर मल विसर्जन में सहायक होते हैं, यह सहायता करते हैं। पेरिस्टल्टिक मूवमेंट को प्रेरित कर मल के मल के विसर्जन में फ्रेंड्स ये बहुत ज़्यादा सहायता करते हैं आपकी। चलिए अगला देखते हैं फ्रेंड्स अट्ठाईस number, mother and child tracking system MCTS, जो आपका ये फ्रेंड्स MCTS है, इसका पूरा नाम यहाँ पे लिखा हुआ है mother and child tracking system. Bharat सरकार के स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा गर्भवती महिलाओं व पाँच वर्ष तक के बच्चों को संपूर्ण स्वास्थ्य देखभाल एवं टीकाकरण सेवाएं प्रदान करने के लिए की गई एक पहल है, अर्थात इनिशिएटिव है। अगला देखते हैं फ्रेंड्स उनतीस नंबर देखते हैं कि fetal heart rate FHR, fetal heart rate गर्भस्थ शिशु की स्थिति का सूचक है, ना कि प्रसव की प्रगति के आकलन का कोई पैरामीटर। अगला तीस नंबर देखते हैं फ्रेंड, ट्यूबेक्टोमी महिलाओं में गर्भनिरोधन का एक स्थायी तरीका है। ठीक है फ्रेंड्स, ये ट्यूबेक्टोमी जो है वो महिलाओं में गर्भनिरोधन का एक स्थायी तरीका है, जिसमें सर्जरी द्वारा फैलोपियन ट्यूब्स को काटकर, जिसमें सर्जरी के द्वारा फैलोपियन ट्यूब को काटकर दोनों सिरों को अलग अलग बांध देते हैं फ्रेंड्स, लिगेशन कर दिया जाता है। इकतीस नंबर देखते हैं फ्रेंड्स की पैप स्मीयर सर्विक्स के कैंसर की पहचान की एक विश्वसनीय जांच है। पैप स्मीयर जो है फ्रेंड्स ये सर्विक्स के कैंसर की पहचान की एक विश्वसनीय जांच है, जो कि सर्विक्स के अट्ठानवे परसेंट मामलों की पहचान कर पाती है। बत्तीस नंबर देखते हैं फ्रेंड्स, सूतिकावस्था के दौरान योनि से निकल निकलने वाला स्राव, सूतिकावस्था के दौरान योनि से निकलने वाला स्राव लोकिया कहलाता है फ्रेंड्स। यह तीन प्रकार का होता है, lochia rubra, lochia alba, lochia serosa. चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फ्रेंड तैंतीस है, गर्भावस्था की पूर्णता पर प्लेसेंटा का वजन ये फ्रेंड्स लगभग में 500 ग्राम होता है, जो कि जन्म के भार का लगभग तीन किलोग्राम का छठा हिस्सा अर्थात एक बटे छः होता है। ये कितना होता है फ्रेंड्स, एक बटे छः। चलिए चौंतीस नंबर देखते हैं फ्रेंड्स की गर्भावस्था के दौरान एपिगैस्ट्रिक पेन प्रीक्लेम्सिया की संभावना का सूच, सूचक होता है। गर्भावस्था के दौरान एपिगैस्ट्रिक पेन प्री एक्लेम्सिया की संभावना का सूचक होता है, जिस पर तुरंत ध्यान देने की जरूरत होती है। पैंतीस नंबर देखते हैं कि लेबर की प्रोग्रेस के आकलन के लिए पार्टोग्राफ का साधारण संधारण किया जाता है। फ्रेंड्स, लेबर की प्रोग्रेस के आकलन के लिए पार्टोग्राफ जो टेस्ट होता है उसका संधारण किया जाता है और पार्टोग्राफ प्रोलॉन्ग्ड लेबर की शीघ्र पहचान में सहायक होता है। छत्तीस देखते हैं फ्रेंड, छत्तीस नंबर, किसी भी वैक्सीन की दो खुराकों के मध्य न्यूनतम चार सप्ताह का अंतराल रखा जाता है। किसी भी वैक्सीन की दो खुराकों के मध्य का जो न्यूनतम अंतराल है वो फ्रेंड चार सप्ताह का रखा जाता है, अर्थात लगभग एक महीने का रखा जाता है। चलिए यहाँ पे अड़तीस नंबर देखते हैं फ्रेंड, मोलर मोलर प्रेगनेंसी में या मोलर प्रेगनेंसी के 20 परसेंट मामलों में malignant trophoblastic disease, malignant trophoblastic disease एक प्रकार का कैंसर होने की संभावना रहती है फ्रेंड। मोलर प्रेगनेंसी के 20 परसेंट मामलों में मलिग्नेंट ट्रोफोब्लास्टिक डिसीज होने की संभावना रहती है। उनतालीस नंबर देख ले कि मिस्ड एबॉर्शन, मिस्ड एबॉर्शन में गर्भस्थ शिशु मर जाता है लेकिन पता नहीं चलता। जो मिस्ड एबॉर्शन हो जाता है फ्रेंड्स, इसमें क्या होता है कि जो गर्भस्थ शिशु होता है, जो गर्भ में शिशु पल रहा होता है वो मर जाता है बट लेकिन पता नहीं चलता। चलिए चालीस नंबर फ्रेंड्स देख लें, उसके बाद हम बहुविकल्पी प्रश्न देखेंगे। स्तन ग्रंथियों द्वारा दूध के निर्माण एवं स्रावण, स्तन ग्रंथियों के द्वारा दूध के निर्माण एवं स्रावण, गैलेक्टोकिनेसिस, गैलेक्टोकाइनेसिस के लिए जिम्मेदार हार्मोन्स गैलेक्टोपोएटिक हार्मोन्स कहलाता है। स्तन ग्रंथियों द्वारा दूध के निर्माण एवं स्रावण के लिए जिम्मेदार हार्मोन गैलेक्टोपोएटिक हार्मोन्स कहलाता है। और फ्रेंड्स जो आपका प्रोलेक्टिन एवं गैलेक्टोपोएटिक हार्मोन्स है। अब फ्रेंड्स हम बहुविकल्पी प्रश्नों को हल करेंगे, ठीक है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है फ्रेंड, बहुविकल्पी प्रश्नों को अच्छे से हम देखेंगे, सिंपल क्वेश्चन है। तो चलिए पढ़ते हैं हम क्वेश्चन को अच्छे से, उसके बाद फिर आंसर दें। लैक्टेशनल एमेनोरिया एक गर्भ निरोधक विधि के रूप में कार्य करता है। बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। लैक्टेशनल एमेनोरिया एक गर्भ निरोधक विधि के रूप में कार्य करता है। गेस करें क्या होगा इसका right answer. Lactational amenorrhoea act as a contraceptive method. तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन ए आपका राइट होगा, अंडोत्सर्ग को रोक कर, ठीक है, ऑप्शन ए आपका राइट होगा। चलिए हम अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर दो पढ़ें। क्वेश्चन नंबर दो को, सूक्ष्म जीव जो कि सामान्य रूप से या सामान्यतः वजाइनल फ्लोरा का एक पार्ट होता है, लेकिन नवजात में मेनिंजाइटिस कारित कर सकता है।
Micro organism which are normally a part of the vaginal flora but can cause meningitis in newborn. बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें फ्रेंड्स। सिंपल क्वेश्चन है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन डी आपका राइट होगा, group B streptococci. Option D यहाँ पे राइट होगा, ग्रुप बी स्ट्रेप्टोकोकी। चलिए हम अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन। पढ़ें क्वेश्चन नंबर तीन को। निम्नलिखित में से कौन सा गर्भावस्था का निश्चित संकेत है? निम्नलिखित में से कौन सा गर्भावस्था का निश्चित संकेत है? Which of the following is a sure sign of pregnancy? बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन बी आपका राइट होगा, अल्ट्रा सोनोग्राम में गर्भस्थ शिशु का हृदय। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा। चलिए हम अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार है फ्रेंड्स, पढ़ लें क्वेश्चन नंबर चार को। प्रसव प्रीटर्म कहलाएगा जब वह होता है। बताएं फ्रेंड्स, प्रसव जो होता है वो प्रीटर्म कहलाएगा जब वो होता है। क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं friend. Delivery will be called preterm when is occur, when it occur. Friends अभी आपने पढ़ा है, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन आपका ए राइट होगा, बीस से सैंतीस सप्ताह के गर्भकाल के मध्य। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट होगा। चलिए अगला देखते हैं फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर पाँच। पढ़ें क्वेश्चन नंबर पाँच को। फ्रेंड्स खालिस्तान के मरीजों में सर्कलेज अर्थात टांकों के सर्विक्स को इंसर्कल करना किया जाता है। बताएं फ्रेंड्स इंसर्कल, बताएं फ्रेंड्स सर्कलेज अर्थात encircling the cervix with stitches is done in patient with. बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर पाँच। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन डी आपका राइट होगा, अक्षम सर्विक्स होगा। ठीक है, ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट होगा। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर छः को देख लें। गर्भावस्था का पॉजिटिव सुनिश्चित चिन्ह कौन सा है? गर्भावस्था का पॉजिटिव सुनिश्चित चिन्ह कौन सा है? Positive sure sign of pregnancy is. Guess करें फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन बी आपका राइट होगा, पॉजिटिव साइन। ठीक है, अल्ट्रासाउंड के द्वारा फीटस का दिखाई देना, ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सात है फ्रेंड्स। पढ़ें क्वेश्चन नंबर सात को। खालिस्तान के बाद रेफ्रिजरेटेड स्तन दूध को काम में नहीं लेना चाहिए। Refrigerated breast milk should not be used after. बताएं फ्रेंड्स कब तक इसे, कितने दिनों के बाद या कितने घंटों के बाद या फिर कितने महीने के बाद जो रेफ्रिजरेटर स्तन दूध होता है उसे काम में नहीं लेना चाहिए। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन सी आपका राइट होगा, 48 घंटे के बाद। 48 घंटे के बाद ब्रेस्ट मिल्क को जो कि रेफ्रिजरेटर में रखा हुआ है उसे फ्रेंड्स हम क्या होते करते हैं, काम में नहीं लेते हैं, वो यूज के लायक नहीं रह जाता है। चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठ, लोकिया रूब्रा का विशिष्ट लक्षण है। बताएं फ्रेंड्स क्या होगा लोकिया रूब्रा का विशिष्ट लक्षण है। The specific symptom of lochia rubra is.
गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन बी आपका राइट होगा, मांस की गंध के साथ रक्त युक्त, ऑप्शन बी आपका राइट होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन पढ़ें क्वेश्चन नंबर नाइन को। बच्चे को जन्म देने के लिए सर्विक्स पूर्ण विस्तारित होती है। बच्चे को जन्म देने के लिए जो सर्विक्स होती है फ्रेंड्स वो कब उसका डायलेशन होता है, पूर्ण रूप से वो कब डायलेट होती है। The cervix is fully expanded to give birth to a child. तो देखिए प्रसव की फ्रेंड्स सेकेंड स्टेज में ऐसा होता है। ऑप्शन बी यहाँ पे फ्रेंड्स राइट होगा। बच्चे को जन्म देने के लिए जो सर्विक्स होती है वो पूर्ण रूप से विस्तारित हो जाती है सेकेंड स्टेज में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर दस पढ़ें क्वेश्चन नंबर दस को। आर एच निगेटिव माँ को ग्लोबुलिन देना चाहिए। R H negative mother should be given खालिस्तान है फ्रेंड्स ग्लोबुलिन। बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। देखिए R H O D immune, option A यहाँ पे फ्रेंड्स राइट होगा आपका। चलिए हम अगला देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर इलेवन है, बैक्टीरियल वेजाइनोसिस का कारक जीव कौन सा है? बताएं फ्रेंड्स, बैक्टीरियल वेजिनोसिस का कारक जीव कौन सा है? The causative organism of bacterial vaginosis is. Guess करें फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन ए आपका राइट होगा, गार्डनरेला वेजिनालिस। ठीक है, ऑप्शन ए आपका राइट होगा, गार्डनरेला वेजिनालिस, ऑप्शन ए आपका राइट होगा। चलिए हम अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे ट्वेल्व है आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को। फ्रेंड देखिए जितने भी आप ज़्यादातर पढ़ चुके हैं, ठीक है, सभी जितने भी अभी आपने की पॉइंट पढ़े हैं उन्हीं से क्वेश्चन ज़्यादातर हैं। कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो नहीं है, बाकी सभी क्वेश्चन ऐसे हैं कि जो अभी आपने की पॉइंट पढ़े हैं उन्हीं से हैं। देखिए अभी आपने जैसे की पॉइंट पढ़ा था फ्रेंड्स, वही उसी की पॉइंट से ये क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सा H E L L P syndrome का एक घटक नहीं है? बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। गेस करें, which of the following is not a component of H E L L P syndrome. तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन बी आपका राइट होगा, योनि से रक्तस्राव, ऑप्शन बी आपका राइट होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर थर्टीन पढ़े क्वेश्चन नंबर थर्टीन को। पहली तिमाही में बिना गर्भाशयी संकुचनों या फिर दर्द के दर्द के बिना सर्विक्स के विस्तारण के रक्तस्राव इंगित करता है। Bleeding in the first trimester without uterine contraction और pain and without dilation of the cervix indicates. Guess करें फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर थर्टीन नंबर का। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन सी आपका राइट होगा, संभावित गर्भपात।
ऑप्शन सी आपका राइट होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, चौदह नंबर क्वेश्चन पढ़ें, चौदह नंबर क्वेश्चन को, उसके बाद आंसर दें। निम्नलिखित में से कौन सा प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन के संबंध में सही है? Which of the following is correct regarding pregnancy induced hypertension? बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका right answer. Question number fourteen, question number fourteen को बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, पढ़ लें अच्छे से, उसके बाद आंसर दें फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन बताएं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन को पढ़ें अच्छे से, उसके बाद आप आंसर दें हमें। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन सी आपका राइट होगा, या जेस्टेशनल हाइपरटेंशन भी कहलाता है। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट होगा। चलिए हम अगला देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर पंद्रह पढ़ें। क्वेश्चन नंबर पंद्रह को, खोपड़ी में सूचर के बीच कोमल स्थल कहलाते हैं। अभी आपने पढ़ा था फ्रेंड्स, ठीक है, खोपड़ी में जो सूचर के जो बीच कोमल स्थल होते हैं उसे क्या कहा जाता है? The soft places between the suture in the skull और कॉल्ड। तो देखिए फ्रेंड्स इसे फॉन्टानेल कहा जाता है, ठीक है, अभी आपने जस्ट पढ़ा था। ऑप्शन डी आपका राइट होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर सोलह पढ़ें क्वेश्चन नंबर सोलह को। निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन प्रथम तिमाही में जी मिचलाना एवं उल्टी आने का कारण होता है? अभी फ्रेंड्स ये भी क्वेश्चन आपने पढ़ा था की पॉइंट में कि which of the following hormones causes nausea and vomiting in the first trimester, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए आपका एच सी जी हार्मोन्स जिम्मेदार है, ठीक है, रिस्पॉन्सिबल होते हैं H C G, human chorionic gonadotropin. Option C यहाँ पे फ्रेंड्स राइट होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर सत्रह पढ़ें क्वेश्चन नंबर सत्रह को। एमनियोटिक फ्लूइड का हरे या पीले रंग का अर्थात ग्रीनिश येलो रंग इंगित करता है। बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। फ्रेंड्स आपने ये भी क्वेश्चन पढ़ा था अभी, तो बताएं फ्रेंड्स क्या होता है एमनियोटिक फ्लूइड का हरे या पीले रंग का अर्थात ग्रीनिश जो येलो रंग इंगित करता है। तो फ्रेंड्स देखिए पोस्ट मैच्योरिटी, ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट होगा, पोस्ट मैच्योरिटी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर अठारह है। क्वेश्चन नंबर अठारह को पढ़ें फ्रेंड्स, उसके बाद आंसर दें। क्वेश्चन नंबर अठारह को पढ़ लें, ठीक, बताएं क्या होगा इसका right answer. Thrombophlebitis diabetes, thrombophlebitis diabetes एवं वजाइनल इन्फेक्शन के इतिहास वाली एक महिला के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सर्वश्रेष्ठ गर्भनिरोधक तरीका है? Which of the following is the best contraceptive method for a women with a history of thrombophlebitis, diabetes and vaginal infection?
बताएं फ्रेंड्स, ये ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। तो देखिए फ्रेंड्स, ऑप्शन सी यहाँ पे राइट होगा, डायफ्राम, ठीक है, ऑप्शन सी आपका राइट होगा। फ्रेंड्स आपने कल भी क्वेश्चन पढ़ा था, ठीक है, ये क्वेश्चन आपने कल भी पढ़ा था, डायफ्राम, ऑप्शन सी राइट होगा। चलिए हम अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number nine sorry nineteen, L M P last menstrual period पाँच अगस्त है फ्रेंड्स, तो आपके प्रसव की संभावित तिथि क्या होगी? If L M P is fifth August then the probable date of delivery will be. बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन बी आपका राइट होगा बारह मई, ठीक है, ऑप्शन बी आपका राइट होगा बारह मई। चलिए अगला देखते हैं friends, question number twenty. Question number twenty है H B haemoglobin one, H H B जो आपका हीमोग्लोबिन है, haemoglobin A one C, A one C पूर्ववर्ती सूचित करता है, इसका का सीरम ग्लूकोज लेवल करता है। Haemoglobin A one C indicate the serum glucose level of. बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। तो देखिए फ्रेंड्स ये ऑप्शन बी यहाँ पे फ्रेंड्स राइट होगा, तीन माह की अवधि, ऑप्शन बी आपका राइट होगा। चलिए हम अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इक्कीस। फॉल्स लेबर की अभिव्यक्तियां निम्नलिखित हैं सिवाय। फॉल्स लेबर की जो अभिव्यक्तियां हैं एक को छोड़कर बाकी सभी हैं, तो बताएं फ्रेंड्स क्या है। देखिए ऑप्शन ए यहाँ पे फ्रेंड्स राइट होगा, संकुचन गतिविधि या फिर आराम करने करने पर कम हो जाते हैं। चलिए अगला देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर बाईस। क्वेश्चन नंबर बाईस है यहाँ पे, जरा आपकी स्क्रीन पर है फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर बाईस, पढ़ लें इसे अच्छे से। सर्विक्स का उत्तरोत्तर पतला व छोटा होना कहलाता है। सर फ्रेंड्स अभी आपने पढ़ा था, ठीक है, ये क्वेश्चन पढ़ा था भी आपने की पॉइंट में कि प्रोग्रेसिव थिनिंग, ठीक है, progressive thinning and shortening of the cervix is called. बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। देखिए इफेसमेंट, ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट होगा, इफेसमेंट, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं friends, genital warts, genital warts, ठीक है, यहाँ का मुख्य कारण क्या है? बताएं फ्रेंड्स क्या होगा, जेनिटल वार्ट्स का मुख्य कारण क्या होगा? The main cause of genital warts is, guess करें फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन बी आपका राइट होगा, human papilloma virus, H P V, human papilloma virus. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर चौबीस, जेस्टेशनल डायबिटीज निम्नलिखित में से का जोखिम बढ़ जाता है सिवाय। जेस्टेशनल डायबिटीज से निम्नलिखित का जोखिम बढ़ जाता है। गेस करें फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन बी आपका राइट होगा, स्मॉल फॉर डेड शिशु, ठीक है। जेस्टेशनल जो diabetes increases in the risk of the following except, option B आपका राइट होगा। चलिए हम अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 25 पढ़ें। क्वेश्चन नंबर 25 को, एक्लेम्सिया निम्नलिखित के निम्नलिखित द्वारा चरितार्थ होता है सिवाय। Eclampsia is characterised by the following except, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। एक्लेम्सिया निम्नलिखित द्वारा चरितार्थ होता है सिवाय। क्वेश्चन नंबर 25 का आंसर दें फ्रेंड्स, क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे जो ऑप्शन ए आपका राइट होगा, ठीक है, चेहरे पर हल्की सूजन। यहाँ पे क्या कह रहा है कि फ्रेंड्स एक्लेम्सिया निम्नलिखित के द्वारा चरितार्थ होता है सिवाय एक को। फ्रेंड्स ये चेहरे पर हल्की सूजन, इसको छोड़कर बाकी फ्रेंड्स सभी राइट है आपके। तो चलिए हम अगला देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 26 है, ठीक है। पैरा को इस प्रकार परिभाषित किया जाता है, बताएं friends, para is defined as follows, किस आ, किस प्रकार परिभाषित किया जाता है फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर 26, तो फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन बी आपका राइट होगा, जीवितता की अवधि के बाद तक जाने वाले पूर्व गर्भावस्था की संख्या, ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा। चलिए हम अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 28। क्वेश्चन नंबर 28 को पढ़ें फ्रेंड्स। गर्भावस्था के दौरान कब्ज से मुक्ति के लिए सबसे अच्छा तरीका निम्नलिखित में से कौन सा है? बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। गर्भावस्था के दौरान कब्ज से मुक्ति के लिए सबसे अच्छा तरीका निम्नलिखित में से कौन सा होगा? 28 नंबर देख लें। देखिए फ्रेंड्स ऑप्शन बी यहाँ पे राइट होगा, फल व सब्जियों का अंतर्ग्रहण बढ़ाना, फल व सब्जियों का अंतर्ग्रहण बढ़ाना, ऑप्शन बी यहाँ पे राइट होगा। Which of the following is the best way to get rid of constipation during pregnancy, तो ऑप्शन बी राइट होगा। चलिए अगला देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 29, MCTS। देखिए फ्रेंड्स अभी आपने ये पढ़ा था, ठीक है, MCTS का फुल फॉर्म क्या होगा, ठीक है, what is the full form full form of MCTS, बताएं फ्रेंड्स MCTS का पूरा नाम क्या है, क्योंकि अभी आपने पढ़ा था ऊपर की पॉइंट में। देखिए mother and child tracking system होगा फ्रेंड्स, ऑप्शन ए आपका राइट होगा, mother and child tracking system होगा। चलिए हम अगला देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 30 पढ़ें। क्वेश्चन नंबर 30 को फ्रेंड्स, प्रसव की कौन सी स्टेज के दौरान प्लेसेंटा की डिलीवरी होती है? प्रसव की कौन सी स्टेज के दौरान प्लेसेंटा की डिलीवरी होती है? During which stage of labour is the placenta delivered? तो देखिए फ्रेंड्स ऑप्शन सी यहाँ पे राइट होगा, third stage, option C right होगा, थर्ड स्टेज। चलिए अगला देखते हैं फ्रेंड्स, इकतीस नंबर क्वेश्चन, प्रसव की संभावित तिथि की गणना के लिए अंतिम माहवारी के प्रथम दिन में नौ कैलेंडर माह जोड़े जाते हैं एवं उसके बाद जोड़े जाते हैं। बताएं फ्रेंड्स, एवं इसके बाद जोड़े जाते हैं।
The calculate the probable date of delivery nine calendar month are added to the first day of last menstrual and after that. बताएं फ्रेंड्स किसके बाद जोड़े जाते हैं? तो फ्रेंड्स ये ऑप्शन डी आपका राइट होगा, सात दिन, उसके बाद सात दिन जोड़े जाते हैं फ्रेंड्स। चलिए अगला देखते हैं फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स बहुत ही सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, आपको जो भी क्वेश्चन आए उसका आंसर जरूर दें। निम्नलिखित में से सभी प्रसव की प्रगति के आकलन के पैरामीटर हैं सिवाय, बताएं friends. All of the following are parameters for assessing the progress of labour except. Guess करें क्या होगा इसका राइट आंसर। बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। बत्तीस नंबर क्वेश्चन नंबर बत्तीस का फीटल हार्ट रेट, ठीक है, ऑप्शन सी आपका राइट होगा, fetal heart rate, option C right होगा फ्रेंड्स यहाँ पे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर तैंतीस, फैलोपियन ट्यूब को हटाने व बांधने की प्रक्रिया कहलाती है। The the process of removing and typing या sorry tying and fallopian tubes is called. The process of removing and tying of the fallopian tube is called. Guess करें फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। तैंतीस नंबर क्वेश्चन का आंसर बताएं फ्रेंड्स क्या होगा। फैलोपियन ट्यूब को हटाने और बांधने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? फैलोपियन ट्यूब को हटाने और बांधने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो क्या फ्रेंड्स ये ट्यूबेक्टोमी कहा जाता है। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट होगा, ट्यूबेक्टोमी कहा जाएगा। अगला क्वेश्चन है चौंतीस नंबर फ्रेंड्स, इनमें से कौन सा बर्थ कंट्रोल पिल्स का एक संभावित दुष्प्रभाव है? Which of which of the following is a possible side effect of birth control pills. बताएं फ्रेंड्स चौंतीस नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। इनमें से कौन सा बर्थ कंट्रोल पिल्स का एक संभावित दुष्प्रभाव है? तो फ्रेंड्स ये देखिए जी मिचलाना, सिर दर्द, अनियमित रक्त रक्तस्राव और ये पी ऑप्शन डी यहाँ पे फ्रेंड्स सभी होंगे। कहा जा रहा है कि which of the following is a possible side effect of birth control pills. तो जी मिचलाना, सिर दर्द और अनियमित रक्तस्राव, ऑप्शन डी यहाँ पे राइट होगा। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स पैंतीस नंबर, आईयूसीडी का मतलब क्या होता है? फ्रेंड्स इसका पूरा नाम पूछा गया, आईयूसीडी का पूरा नाम क्या होगा? तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आईयूसीडी का पूरा नाम होगा intra uterine concentrate contraceptive friends device होगा, कंट्रासेप्टिव, ठीक है फ्रेंड्स यहाँ पे डैश होगा थोड़ा सा, contra friends septive device, contraceptive device होगा। ये ऑप्शन सी आपका राइट होगा फ्रेंड्स। आईयूसीडी का जो पूरा नाम है फ्रेंड्स, फुल फॉर्म होता है इंट्रा यूट्राइन कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइस। चलिए अगला देखते हैं फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर छत्तीस। क्वेश्चन नंबर छत्तीस को देख लें। निम्नलिखित में से सभी प्रसव के दौरान होने वाली मुख्य मूवमेंट हैं सिवाय एक को छोड़कर। All of the following are the main movement that occur during labour except. Guess करें फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। छत्तीस नंबर क्वेश्चन है।
तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन बी आपका राइट होगा रिट्रैक्शन, ऑप्शन बी आपका राइट होगा रिट्रैक्शन, इसको छोड़कर बाकी सभी सही है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर सैंतीस, पढ़ें क्वेश्चन नंबर सैंतीस को। कौन से वर्ष में पहली बार भारत में एमटीपी एक्ट को वैधानिक रूप प्रदान किया गया? बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका right answer. In which year was the MTP act legalised for the first time in India? बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर फ्रेंड्स सैंतीस नंबर क्वेश्चन का। तो देखिए फ्रेंड्स ऑप्शन बी यहाँ पे राइट होगा उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ इकहत्तर। चलिए फ्रेंड्स हम अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर अड़तीस है। डब्ल्यू एच ओ के अनुसार प्रसव पश्चात एम एल से अधिक की रक्त की हानि को प्रसवोत्तर रक्त स्राव या पीपीएच के रूप में परिभाषित किया जाएगा। ये फ्रेंड्स बहुत बार ये क्वेश्चन आप पढ़ चुके हैं। According to W H O blood loss of more than M L, ये फ्रेंड्स यहाँ पे खाली स्थान यहाँ पे भरा जाएगा। M L for delivery is defined as postpartum haemorrhage, ठीक है, पीपीएच। फ्रेंड्स कितना ब्लड बह जाने तक, डब्ल्यू एच ओ ने कहा है कि कितना ब्लड बह जाने तक जब प्रसव हो या प्रसव होने के पश्चात में या बाद में कितना ब्लड बह जाने तक हम इसे फ्रेंड्स पीपीएच माना जाएगा। इसे कितने एमएल रक्त निकल जाने पर या बह जाने पर इसे पीपीएच माना जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स ये 500 ml जब रक्त बह जाता है 500 ml, ठीक है, 500 ml मतलब आधा लीटर खून अगर निकल जाता है तो फ्रेंड्स ये पीपीएच माना जाएगा। तो फ्रेंड्स ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था। अगर कोई भी क्वेश्चन फ्रेंड्स ना समझ में आया हो, किसी क्वेश्चन में प्रॉब्लम हो, तो आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पर हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सअप नंबर है eight double zero nine zero three one six eight zero. Friends class लेने के लिए भी आप इसी नंबर पर संपर्क कर सकते हैं, ठीक है, पेड क्लास के लिए आप इसी नंबर पर संपर्क कर सकते हैं फ्रेंड्स। एएनएम के ANM candidate, GNM candidate friends किसी भी कैंडिडेट, कोई भी कैंडिडेट हो फ्रेंड्स, अगर क्लास लेना चाहता है तो फ्रेंड्स ऑनलाइन क्लास के लिए आप हमें इसी नंबर पर संपर्क कर सकते हैं, eight double zero nine zero three one six eight zero. आप हमें इसी नंबर पर मैसेज करें, ठीक है, या फिर आप डायरेक्ट कॉल भी कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।